सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं क्लास टेंथ इंग्लिश 2023 और 2024 का पूरा सिलेबस। स्टूडेंट, आप अभी अपने बुक में देखकर अभी टिक कर लें कि कौन कौन से टॉपिक आपको पढ़ने हैं और कौन से टॉपिक कितने नंबर के हैं। सो स्टूडेंट, आइए अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये हमारा क्या सिलेबस है क्लास टेंथ का, जो कि वह 2023 और 2024 का है। यानी कि जितने भी स्टूडेंट बोर्ड एग्जाम 2024 में एग्जाम देने वाले हैं उनके लिए यह सिलेबस है। तो स्टूडेंट, यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा गया है there will be one question paper of seventy marks, यानी कि आपका सत्तर नंबर का एक क्वेश्चन पेपर होगा जो कि आपको बोर्ड एग्जाम में मिलेगा। उसी को आपको क्या करना रहेगा, सॉल्व करना रहेगा, यानी उसका आपको आंसर देना रहेगा। तो स्टूडेंट आइए देख लेते हैं कौन से टॉपिक कितने नंबर के आएंगे। तो यहाँ पे जो सबसे पहला इसमें टॉपिक आएगा रीडिंग पोर्शन। रीडिंग पोर्शन आपका टोटल दस नंबर का होगा स्टूडेंट। तो इसमें क्या है, जो पहला पूछेगा रीडिंग पोर्शन में one short unseen passage followed by three M C Qs, यानी कि आपको एक अनसीन पैसेज दिया गया रहेगा, उसी से संबंधित तीन एम सी क्यू यानी कि बहुविकल्पी क्वेश्चंस पूछेगा, जो कि प्रत्येक क्वेश्चन एक नंबर का होगा, तो तीन नंबर आप यहाँ से प्राप्त कर लेंगे। उसके बाद इसी में जो दूसरा आएगा one unseen passage followed by three very short answer type question, यानी आपको क्या किया रहेगा, इसमें अनसीन पैसेज दिया गया रहेगा और उसी बेस पे आपको तीन क्वेश्चन दिया गया रहेगा जो कि साठ क्वेश्चन होगा और प्रत्येक क्वेश्चन आपका दो नंबर का होगा, तो छः नंबर आपको यहाँ से मिल जाएगा। और उसके बाद इसी में दिया गया रहेगा and one vocabulary based question, यह जो कि आपका एक नंबर का होगा। तो इस प्रकार से यहाँ पे रीडिंग पोर्शन से आपका दस नंबर यहाँ पे इंग्लिश में मिल जाएगा। उसके बाद स्टूडेंट आगे अब हम देखते हैं, आगे जो आता है आपका राइटिंग स्किल। तो राइटिंग स्किल में आप देख सकते हैं यह भी टोटल दस नंबर का है, यानी यदि आप राइटिंग स्किल को भी करते हैं तो यहाँ से भी आपको दस नंबर आसानी से मिल जाएगा। तो राइटिंग स्किल में जो क्वेश्चन नंबर तीन आएगा, लेटर आएगा आपको, यहाँ पे देख सकते हैं लेटर फार्मल आ सकता है, इनफार्मल आ सकता है और अप्लीकेशन भी आ सकता है, जो कि यह चार नंबर का आएगा। तीनों में से कोई एक चीज़ आ सकता है, तो इसलिए स्टूडेंट आप तीनों चीज़ों को तैयार कर लें, तीनों में से कोई एक भी आ सकता है, जो कि यह चार नंबर का होगा। और इसी में जो चौथा है देख सकते हैं क्या लिखा गया है, descriptive paragraph report article one option based on given verbal input another on figurative input in about eighty to hundred words, यानी आपको क्या किया रहेगा रहेगा वहाँ पे आपको ऑप्शन दिया गया रहेगा, तीन चार आपको ऑप्शन दिया गया रहेगा, उसमें से आपको क्या करना है, किसी एक पर पैराग्राफ लिखना है जो कि ये छः नंबर का होगा। तो यहाँ से टोटल मिलाकर के चार छः कुल दस नंबर यहाँ से भी हो जाएंगे, यानी कि राइटिंग स्किल से आपके दस नंबर हो जाएंगे। उसके बाद स्टूडेंट आगे आता है आपका ग्रामर पोर्शन। यदि आप ग्रामर पोर्शन से देखेंगे तो टोटल पंद्रह नंबर के क्वेश्चन आएंगे। तो आइए देख लेते हैं ग्रामर पोर्शन से कौन कौन सी चीज़ें आएंगी हमारी। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन नंबर पाँचवा आएगा, लिखा गया है यहाँ पे five M C Qs based on parts of speech, यानी पाँच एम सी क्यू क्वेश्चन आएंगे। जो उसके बाद tenses, articles, recording of sentences, spellings, जो कि प्रत्येक क्वेश्चन आपका एक नंबर का होगा। तो यहाँ से पाँच एम सी क्यू क्वेश्चन आएंगे तो पाँच नंबर यहाँ से आप आसानी से प्राप्त कर लेंगे, जो कि एम सी क्यू क्वेश्चन होगा। एक क्वेश्चन होगा, उसके नीचे क्या होगा, चार ऑप्शन आपको दिए गए होंगे, इस टाइप के क्वेश्चन होंगे, पाँच आएंगे। उसके बाद जो छठा क्वेश्चन आएगा आपका, Three very short answer type question based on narration, voice, punctuation, यानी कि आपको तीन क्वेश्चन आएंगे, एक हो जाएगा आपका नरेशन, एक हो जाएगा वॉइस और पंचुएशन पर क्वेश्चन आएगा। वॉइस हमारा क्या होता है, एक्टिव वॉइस, पैसिव वॉइस, और पंचुएशन क्या होता है, आपको एक सेंटेंस दिया गया रहेगा जो कि आप वह रॉन्ग ऑर्डर में रहेगा, आपको यानी कामा कहाँ पर लगाना है, इन्वर्टेड कामा कहाँ पे लगाना है, फुल स्टॉप कहाँ पे लगाना है, पंचुएशन में यही सारी चीज़ें को करेक्ट किया जाता है। तो यहाँ से आप देख रहे हैं तीन क्वेश्चन देगा, प्रत्येक क्वेश्चन दो नंबर का होगा, तो टोटल आपका यहाँ से छः नंबर का क्वेश्चन हो जाएगा इस प्रकार से। उसके बाद जो क्वेश्चन नंबर सेवन आएगा अगला, translation of a short passage from Hindi to English, यानी कि आपको क्या करना रहेगा, ट्रांसलेट करना रहेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं चार सेंटेंसेस आपको दिया गया रहेगा, आपको क्या करना है, हिंदी में दिया गया रहेगा और आपको क्या करना है, इंग्लिश में उसको ट्रांसलेट करना है, जो कि यदि आप चारों कर देते हैं तो चार नंबर भी आपको यहाँ से आसानी से मिल जाएंगे। तो इस प्रकार से आपका ग्रामर पोर्शन खत्म हुआ। उसके बाद स्टूडेंट आपका आता है जो प्रोज पोएट्री होते हैं, उन सबसे आपके टोटल कुल पैंतीस नंबर के क्वेश्चन आएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे लिटरेचर जो है, लिटरेचर में जो आपका पार्ट आता है फर्स्ट फ्लाइट, इससे आपके तेईस नंबर के टोटल क्वेश्चन आएंगे। आपका जो लिटरेचर वाला पोर्शन होगा इससे आपके कुल तेईस नंबर आएंगे। तो इसमें स्टूडेंट जो प्रोज होगा, यानी प्रोज वाला जो पोर्शन होगा, प्रोज वाले पोर्शन से आपके पंद्रह नंबर के क्वेश्चन आएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यानी प्रोज वाले पोर्शन से आपके पंद्रह नंबर के क्वेश्चन आएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो क्वेश्चन नंबर आठवां है क्या है, two M C Qs based on given extract, यानी दो एम सी क्यू क्वेश्चन आएगा जो कि यहाँ से भी आपका दो नंबर का हो जाएगा। उसके बाद जो क्वेश्चन नंबर नाइन आएगा क्या आएगा, three M C Q based on lessons, यानी कि लेसन के आधार पर तीन एम सी क्यू क्वेश्चन आएंगे जो कि यह भी तीन नंबर के हो जाएंगे। उसके बाद अगला जो क्वेश्चन नंबर टेन आएगा, two short answer type question, यानी दो शॉर्ट आपके आंसर टाइप क्वेश्चन होंगे जिनको कि थर्टी टू फोर्टी वर्ड्स में आपको लिखना है। तो प्रत्येक क्वेश्चन आपके तीन तीन नंबर के होंगे, तो छः नंबर आपको यहाँ से भी मिल जाएंगे। उसके बाद जो क्वेश्चन नंबर ग्यारह आएगा, one long answer type question in about sixty word, यानी कि एक आपको लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन आएगा जो कि साठ वर्ड में आपको लिखना है। तो इसको यदि आप लिख देते हैं तो चार नंबर आपको यहाँ से भी मिल जाता है। तो आइए स्टूडेंट आगे देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो पोइट्री है, पोइट्री वाले पोर्शन से आपके आठ नंबर के क्वेश्चन आएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं यह आपका पोइट्री वाला पोर्शन है, इससे आपके टोटल आठ नंबर के क्वेश्चन आएंगे। तो इसमें जो क्वेश्चन नंबर बारह आएगा, two M C Q based on the given extract, यानी कि पोइट्री से संबंधित दो आपके एम सी क्यू क्वेश्चन आएंगे जो कि दो नंबर के यह टोटल हो जाएंगे दोनों क्वेश्चन। प्रत्येक क्वेश्चन आपका एक नंबर का होगा। जो क्वेश्चन नंबर तेरह आएगा वह कौन से टॉपिक से आएगा, one short answer type question जो कि बेस्ड होगा स्टूडेंट आपके poetry lesson in about thirty to forty words, यानी कि आपको एक क्या दिया रहेगा, साठ क्वेश्चन दिया गया रहेगा जिसको आपको क्या करना है, साठ आंसर आपको लिखना है उसका, जो कि थर्टी टू फोर्टी वर्ड्स में लिखना है। यहाँ से आपको तीन नंबर मिल जाएंगे।
उसके बाद स्टूडेंट यदि आप इसको नहीं कर सकते, यानी इस वाले पोर्शन को नहीं कर सकते क्वेश्चन नंबर तेरह को, तो यहाँ पे आर करके यहाँ पे आपको दिया गया है four lines from any poem prescribed in the syllabus, यानी आपके सिलेबस में जो भी चैप्टर है उनसे रिलेटेड आपको क्या करना है, फोर लाइन पोएम लिखना है। तो मैं तो यही रिकमेंड करूँगा कि आप यही याद करके जाइए, तो आपको तीन नंबर यहाँ से भी मिल जाएगा। चाहे आप इसको करिए तो भी तीन नंबर मिलेगा, या फिर आपको इस, इसको करेंगे फिर भी तीन नंबर मिलेगा, यानी दोनों में से कोई आपको एक करना है। उसके बाद स्टूडेंट आपका अगला टॉपिक आ जाता है फुटप्रिंट्स विदाउट फिट। यहाँ से आपको बारह नंबर के क्वेश्चन आएंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं बारह मार्क्स के टोटल क्वेश्चन आएंगे। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन नंबर पंद्रह आएगा, five M C Q based on prescribed lesson, यानी इसमें जो लेसन होंगे उस लेसन से आपके पाँच एम सी क्यू क्वेश्चन आएंगे जो कि पाँच नंबर इस यहाँ से मिल जाएंगे। उसके बाद स्टूडेंट यदि आप क्वेश्चन नंबर सोलह देखें तो क्या है, one short answer type question in about thirty to forty words, यानी आपको क्या दिया गया रहेगा, एक शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन दिया गया रहेगा जिसे तीस से चालीस वर्ड में लिखना है, तो यहाँ से आपको क्या मिलेगा, तीन नंबर मिल जाएगा। उसके बाद जो क्वेश्चन नंबर सत्रह है, one long answer type question in about sixty word, यानी कि एक आपको क्या किया गया रहेगा, लॉन्ग टाइप क्वेश्चन दिया गया रहेगा जिनको आपको साठ वर्ड में लिखना है, तो यहाँ से भी आपको चार नंबर आसानी से मिल जाएंगे इस प्रकार से। उसके बाद स्टूडेंट अब हम देखते हैं जो हमें कौन-कौन से चैप्टर पढ़ने हैं इस फर्स्ट फ्लाइट टेक्स्ट बुक में। यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रिस्क्राइब्ड बुक्स एंड लेसन्स, यानी कौन से चैप्टर हमें पढ़ने हैं। तो स्टूडेंट यहाँ से आपका स्टार्ट होता है प्रोज। तो प्रोज में सबसे पहला आप चैप्टर आप देख सकते हैं क्या पढ़ना है, ए लेटर टू गॉड, जिसके राइटर आप देख सकते हैं जी एल फ्यूंट्स जी हैं। उसके बाद इसी प्रकार से चैप्टर नंबर दो देख सकते हैं, Nelson Mandela long walk to freedom Mandela, ये भी आप देख सकते हैं, ऑथर का नाम यहाँ पे लिखा गया है। उसके बाद जो चैप्टर नंबर थ्री है टू स्टोरीज अबाउट फ्लाइंग, इसमें भी आपके दो पार्ट हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और जो चैप्टर फोर है क्या है, from the diary of Anne Frank, यह भी आप देख सकते हैं। और जो चैप्टर फाइव है ग्लिम्पसेस ऑफ इंडिया, यह भी देख सकते हैं। इनमें तीन पार्ट दिए गए हैं जो कि यहाँ पे सारे ऑथर का नाम दिया गया जिन्हें आप पढ़ सकते हैं आसानी से। उसके बाद यह देख सकते हैं chapter six, chapter seven, chapter eight, chapter nine, जिसके लेखक स्टूडेंट यहाँ पे दिए गए हैं। यह आपका चैप्टर का नाम है, यहाँ पे आपके लेखक का नाम दिया गया है। तो इस प्रकार से हमने प्रोज में देखा। तो आइए अब हम आगे स्टूडेंट पोएट्री में देखते हैं। पोएट्री सेक्शन में कौन कौन से चैप्टर हमें पढ़ने हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या है, पोएट्री है। तो पोएट्री में जो सबसे पहला पढ़ना है डस्ट ऑफ स्नो, उसके बाद जो दूसरा है फायर एंड आइस, और जो तीसरा है a tiger in the zoo. इस प्रकार से आपको देख सकते हैं चौथा, पाँचवां, छठा, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां, यानी पोएट्री में टोटल आपके दस चैप्टर हैं और जिनके पोएट का नाम यहाँ पे दिया गया तो आप देख सकते हैं। उसके बाद स्टूडेंट आपका अगला यहाँ पे आ जाता है footprints without feets supplementary reader. तो इसमें भी आप देख सकते हैं टोटल आपके नौ चैप्टर दिए गए हैं जो कि नौ चैप्टर आपको पढ़ने हैं। यहाँ पे आप सारे चैप्टर को देख सकते हैं, वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। यहाँ पे आपके चैप्टर के नाम दिए गए हैं और यहाँ पे क्या है, ऑथर के नाम यहाँ पे दिए गए हैं। तो आप देख सकते हैं इसमें कौन-कौन से चैप्टर आपको पढ़ने हैं इस प्रकार से। तो इस प्रकार से स्टूडेंट हमने कक्षा दस दो हज़ार चौबीस का सिलेबस देखा, जो कि बोर्ड एग्जाम में कौन से टॉपिक से कितने नंबर के क्वेश्चन आएंगे और कौन-कौन से चैप्टर हमें पढ़ने हैं प्रोज पोएट्री और फुटप्रिंट्स में। सो स्टूडेंट, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर ना तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरे आने वाले सभी वीडियो को नोटिफिकेशन आप सभी को मिलते रहे। यदि आप सभी को किसी और भी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें ताकि मैं पर्टिकुलर उस टॉपिक पे वीडियो बना सकूँ।